इतना कि तो आप तो सरकार भी परिशान हो चुकिये, सरकार ने WhatsApp को वार्निंग भी देडा ली, भाईया देखो, गुश्च मुव्मेंट अब होने वाला है, कुछ क्रैकडाउन तो आप जरूर होगा, इतनी जाने गई है, फिर क्या हुआ, फिर लोगों को ऐसे messages आने लगे अपने WhatsApp पे, क्या message? कि सरकार सडिनली अब सब कुछ monitor कर रही है, आपके social media पे, आपका Twitter, आपका Facebook, आपका WhatsApp, आपके family good morning message में भी गुश्च चुकी है सरकार को, ये दाबा किया गया कि अब सरकार के पास सारा information है, साब खुला चिठा है आपका, Starting 7th of July 2018, your devices are connected to the ministry systems, ओहो, अरे वा, इसका मतलब है कि हम अपना सडख, पानी, बिजली वाले problem सरकार को WhatsApp के द्वारा भी भेज सकते हैं, अहा, यही तो trick है, ये भी नहीं कर सकते हो, क्योंकि इस खतरनाक message में, इस warning message में ये भी कहा गया है कि सरकार और ट्राइमिनिस्टर के बारे में कोई comment नहीं, कोई sharing नहीं, ओहो, ये तो बहुत मुश्किल हो गया, अब ये brazenly, blatantly एक fake forward है, क्योंकि इतनी सारी चीज़े एक साथ एक message में हो नहीं सकती हैं, और इतनी जल्दी implement हो नहीं सकती हैं, लेकिन आपको क्या है, आप तो डरे हुए हो, आपको तो believe करना है, और जब fake news की बात चली है, तो भई, लोगों ने उसमें dimension, थोड़ा सा और मिर्च मसाला भी डालना शुरू कर दिया, नहीं, मजाग नहीं करता हूँ, ये देखिए, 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 ये तो भई, बैंगलूरू cybercrime police है, शुद्ध हिंदी में notice issue किया जा रहा है कि भई, people should on social media remove all ma, बहिन, बेटी के pictures, दुनिया जालिम है, दुनिया में कोई न कोई देख रहा है इन सब pictures के बारे में, और हमें अपनी ma, बेटियों को बचाना है, basically जो ये police, cyber police ये कह रही है, कि देखो, अपनी ma, बेटियों को selfie post करने मत देना, हाँ, हाई देया, ये कैसे हो सकता है, भाई, बगावत हो जाएगी अगर ऐसे selfie रोग दे घर पे, और वैसे cyber crime police ने ये भी कहा है, कि अगर पहले से ही ऐसे selfies हैं, तो उनको delete कर दिया जाए, अब ये कितना impractical है, ये आप भी जानते हैं, और मैं भी जानता हूँ, अगर police का कही न कही ठपा लगा है इस fake message पे, तो असली होगा, और जैसे कि मैं अक्सा कहता हूँ, कि news कभी मर जानता नहीं है, मने fake news को definitely नहीं मरता है, फिर से जिन्दा हो जाता है, आइए देखिए, ये तीसरा पहलू, जी हाँ, third dimension, सरकार आपका हर WhatsApp message पढ़ रही है, उसको study कर रही है, और उसके बाद pass या fail कर रही है, जी हाँ, three ticks, अगर आपके पास three ticks लगा है, इसका मतलब है, सर गलत किया है, और police आपको दबोचने आ रहा है, कहां से ले आते हैं ऐसे सारे fake news, ये इसमें भी imagination लगता होगा, चलो ठीक है, जब इतना करी दिया है न, तो एक पाचवा भी टिक लगा देते हैं, पाच टिक मने, God has read your message, भगवान ने आपकी सुन ली, तो अच्छा बताओ, इन सब के बीच में सच क्या है, देखो यार सच ये है कि WhatsApp messages end to end encrypted होके आती है, खुद WhatsApp भी in messages को नहीं पढ़ सकती है, अच्छे चलो मान लिया, WhatsApp ने कुछ ऐसा कर दिया, और सरकार ने आपके सारे messages पढ़ने शुरू कर दिया, क्या किसी भी सरकार के पास इतना time है, अरे आप उनको punish कर दे, यही बहुत होगा, government should not and cannot do more than this, बाकी की जो जंग है, वो आपको और हमको मिल के fight करना होगा, ऐसे घटिया messages को पकड़ के और उनको expose करके, और जो ऐसे लोगों, जो लोग forward करते हैं, ऐसे messages को, उनको सवाल पूछ के, और अगर आपने fake news forward किया, तो हमेशा मैं कहता हूँ, आँ, what a fake news busting कवा आके आपको,